नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel SUNBIK Classes में। eduteria current affairs वार्षिकी 2024 आ गया है, जो सितंबर 2023 से अगस्त 2024 तक है। आज का वीडियो हम लेकर आए हैं इस बुक में दिया हुआ शुरुआत के चैप्टर, और चैप्टर है कौन, तो 33वें ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल, 33वें ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल। आइए देखते हैं उसके प्रमुख वन लाइनर क्या क्या क्वेश्चन बन सकता है। 26 जुलाई से 11 अगस्त 2024 के मध्य पेरिस फ्रांस में 33वें ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल का आयोजन किया गया। कहाँ आयोजन किया गया? तो पेरिस में किया गया, और पेरिस फ्रांस की राजधानी है। और ये कैवा संस्करण था? 33वां संस्करण था, जो 26 जुलाई से 11 अगस्त 2024 के बीच आयोजन हुआ है। नोट है इसमें कि हैंडबॉल, फुटबॉल और रग्बी 24 जुलाई से ही शुरू हो गए थे। हैंडबॉल, फुटबॉल और रग्बी 24 जुलाई से ही शुरू हो गए थे, यानी दो दिन पहले से ही शुरू हो गए थे। पेरिस तीन ग्रीष्मकालीन ओलंपिक करवाया है, तीन ग्रीष्मकालीन ओलंपिक कराया। कब कब? 1900 में, 1924 में और 2024 में, यानी 100 साल बाद फिर से पेरिस में हुआ है। इससे पहले 1924 में हुआ था और उससे एक बार और पहले हुआ था 1900। तीन बार मेजबानी करने वाला दूसरा शहर बन गया है पेरिस। इससे पहले लंदन भी 1908, 1948 और 2012 में खेलों की मेजबानी की थी, यानी तीन बार जो है वो आयोजन करने वाला ये दूसरा शहर बन गया है। पहला शहर लंदन था, दूसरा पेरिस बन गया। इस बार का थीम क्या था? थीम था let's move and celebrate, let's move and celebrate. आदर्श वाक्य क्या था पेरिस ओलंपिक का? तो games wide open, games wide open. शुभंकर था the fragrance, क्या था? The fragrance. पेरिस ओलंपिक में 206 देशों के राष्ट्रीय ओलंपिक समितियां और आईओसी शरणार्थी ओलंपिक टीम ने भाग लिया था। कितना? 206 देशों के। पेरिस ओलंपिक में 10,500 प्लस खिलाड़ी थे, कुल 32 खेल हुआ था और 329 स्पर्धाएं हैं। 32 खेल हुआ था और 329 स्पर्धाएं हैं। इस बार चार खेल ब्रेकिंग, स्पोर्ट क्लाइंबिंग, स्केटबोर्डिंग और सर्फिंग को शामिल किया गया है। क्या किया गया है? ब्रेकिंग, स्पोर्ट क्लाइंबिंग, स्केटबोर्डिंग और सर्फिंग को शामिल किया है। इसमें ब्रेकिंग, ब्रेक डांस ने ओलंपिक में अपनी शुरुआत की है। चार खेल को शामिल किया गया लेकिन ब्रेक डांस जो है ओलंपिक में अपनी शुरुआत की है। उद्घाटन समारोह ओलंपिक इतिहास में पहली बार किसी नदी, सीन नदी में आयोजित किया गया था। उद्घाटन समारोह का इस बार रिकॉर्ड रहा है, वो सीन नदी में आयोजित किया गया था। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के अध्यक्ष कौन है? थॉमस बाग है। कौन है? थॉमस बाग है। कभी कभी पूछ दिया जाता है कि इस किस खेल से संबंधित है थॉमस बाग, तो ये फेंसिंग से है। क्या है? फेंसिंग खेल से संबंधित है। अब पेरिस में बने ओलंपिक विश्व रिकॉर्ड कौन कौन बने वो देखते हैं। बॉबी फीके ने पुरुषों की 1500 मीटर फ्री स्टाइल तैराकी स्पर्धा में चौदह दशमलव तीस दशमलव छः सात मिनट के समय के साथ नया विश्व रिकॉर्ड बनाया, यानी चौदह मिनट तीस सेकेंड, उसके बाद उसके फ्रैक्शन में भी दशमलव छः सात है के समय नया विश्व रिकॉर्ड बनाया। कार्लोस नासर ने भारोत्तोलन में 224 किलोग्राम की लिफ्ट के साथ क्लीन एंड जर्क श्रेणी में नए कीर्तिमान स्थापित किया। ना 224 किलोग्राम की लिफ्ट के साथ क्लीन एंड जर्क श्रेणी में नए कीर्तिमान स्थापित किए। दक्षिण कोरिया के लिम सी ह्योन लिम सी ह्योन ने महिलाओं की तीरंदाजी व्यक्तिगत रिकवर स्पर्धा में छह सौ चौरानवे अंकों के साथ नया विश्व रिकॉर्ड बनाया। दक्षिण कोरिया के लिम सी ह्योन ने महिलाओं की तीरंदाजी व्यक्तिगत रिकवर स्पर्धा में छह सौ चौरानवे अंकों के साथ नया विश्व रिकॉर्ड बनाया। स्वीडन के मोंड डुप्लांटिस मोंड डुप्लांटिस ने पुरुषों की पोल वॉल्ट में 6.25 मीटर की ऊंचाई के साथ नया विश्व रिकॉर्ड बनाया, 6.25 मीटर की ऊंचाई के साथ। यूएसए के नोआ लाइल्स ने नोआ लाइल्स ने पुरुषों की 100 मीटर फाइनल में 9.79 सेकंड के समय के साथ ओलंपिक रिकॉर्ड की बराबरी की। पुरुषों की 100 मीटर फाइनल में 9.79 सेकंड के समय के साथ ओलंपिक रिकॉर्ड की बराबरी की। पाकिस्तान के अरशद नदीम ने भाला फेंक में बानवे दशमलव नौ सात मीटर की दूरी फेंक कर नॉर्वे के एंड्रियास थोरकिल्डसन के नब्बे दशमलव पाँच सात मीटर के ओलंपिक रिकॉर्ड को तोड़ा है। अरशद को क्या मिला? गोल्ड मिला। और भारत को नीरज चोपड़ा को क्या मिला था? रजत पदक मिला था इसमें बानवे दशमलव नौ सात मीटर की दूरी फेंक कर। ये काफी इंपॉर्टेंट है और पूछा जा सकता है क्योंकि ये पाकिस्तान से संबंधित है। पांच राष्ट्रीय ओलंपिक समितियों ने ओलंपिक इतिहास में अपना पहला पदक जीता है। पांच राष्ट्रीय ओलंपिक समितियों ने ओलंपिक इतिहास में अपना पहला पदक जीता है। कौन कौन? Dominic, Saint Lucia, Albania, Cabo Verde और शरणार्थी ओलंपिक टीम ने। ब्रेकिंग ब्रेक डांस के उद्घाटन खेल में कनाडा के फिल विजार्ड बी बॉय और जापान की अमी यूसा बी गर्ल अमी ने क्रमशः पुरुष और महिला वर्ग में स्वर्ण पदक जीता है। सर्बियाई टेनिस खिलाड़ी नोवाक जोकोविच ने कार्लोस अल्कराज को हराकर पेरिस ओलंपिक 2024 में अपना पहला ओलंपिक स्वर्ण पदक जीता है। कौन जीता है? तो नोवाक जोकोविच ने। ग्यारह वर्ष ग्यारह महीने के skateboarder Zheng Hao Hao skateboarder Zheng Hao Hao चीन के भाग लेने वाले सबसे कम उम्र के ओलंपियन हैं। स्केट बोर्डर है, चीन के हैं झेंग हाओ हाओ। घुड़सवारी में स्पेन के पैंसठ वर्षीय Juan Antonio Jimenez Cobo Juan Antonio Jimenez Cobo भाग लेने वाले सबसे उम्रदराज ओलंपियन थे। पेरिस ओलंपिक में भारत का कैसा रहा? उद्घाटन समारोह में ध्वजवाहक कौन रहे? तो पीवी सिंधु और शरद कमल, पीवी सिंधु और शरद कमल। समापन समारोह में ध्वजवाहक मन्नू भाकर और पीआर श्रीजेश, मन्नू भाकर और पीआर श्रीजेश। मन्नू भाकर ने इस बार ओलंपिक में दो पदक जीती है और एक ओलंपिक में किसी भारतीय के द्वारा एक ही ओलंपिक में दो पदक जीतने का ये रिकॉर्ड है। ये सबसे प्रथम व्यक्ति भी बन गई है। उद्घाटन समारोह में भारत कॉल सीट पर चौरासवें और समापन समारोह में पचासवें स्थान पर रहा, कॉल सीट पे जब उन्हें बुलाया गया। अभिनव बिंद्रा पेरिस ओलंपिक 2024 रिले में भारत के तरफ से मशाल वाहक रहे। उन्हें आईओसी से प्रतिष्ठित ओलंपिक ऑर्डर पुरस्कार भी मिला है, प्रतिष्ठित ओलंपिक ऑर्डर पुरस्कार भी मिला है। इसके पूर्व भारतीय प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी को यह अवार्ड मिला था। इसके पूर्व भारतीय प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी को यह अवार्ड मिला था। गगन नारंग को भारत का सेफ डी मिशन नियुक्त किया गया है। गगन नारंग को भारत का सेफ डी मिशन नियुक्त किया गया था। पेरिस ओलंपिक के लिए भारत का हैशटैग था, भारत का हैशटैग था hashtag cheer for Bharat, hashtag cheer for Bharat. भारतीय दल में 117 एथलीट थे। कितना? 117 एथलीट थे, जिनमें 70 पुरुष थे और 47 महिलाएं शामिल थी। भारत ने उनहत्तर स्पर्धाओं में 16 खेलों में भाग लिया। उनहत्तर स्पर्धाओं में भाग लिया और 16 खेलों में भाग लिया। पेरिस ओलंपिक में पदक विजेता भारतीय खिलाड़ी की अगर सूची की बात करते हैं तो नीरज चोपड़ा हरियाणा के हैं, पुरुषों के भाला फेंक में रजत पदक जीते गए हैं, रजत पदक जीते हैं। मन्नू भाकर हरियाणा के हैं, महिलाओं के 10 मीटर एयर पिस्टल में कांस्य पदक जीती है। मन्नू भाकर और सरबजोत सिंह हरियाणा के हैं, मिश्रित टीम 10 मीटर एयर पिस्टल में जीते हैं कौन? कांस्य पदक। स्वप्निल कुसाले, स्वप्निल कुसाले महाराष्ट्र के हैं, पुरुषों की 50 मीटर राइफल थ्री पोजिशनिंग में कांस्य पदक जीते हैं। पुरुष हॉकी टीम इंडिया हॉकी में क्या जीते हैं? कांस्य पदक। अमन सहरावत हरियाणा के हैं, कुश्ती पुरुष फ्री स्टाइल संतावन किलोग्राम में कांस्य पदक जीते हैं। यानी एक जो है वो रजत पदक जीता गया है और पांच कांस्य पदक, टोटल जो है कितने? छह पदक इस बार भारत आया है। मन्नू भाकर 2024 ओलंपिक में भारत के लिए पहला पदक जीती। मन्नू भाकर ओलंपिक निशानेबाजी में पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला बन गई है। साथ ही स्वतंत्र भारत में ओलंपिक के एक ही संस्करण में दो पदक जीतने वाली पहली भारतीय बन गई। ओलंपिक के एक ही संस्करण में दो पदक जीतने वाली पहली भारतीय बन गई है। और भारत के ओलंपिक इतिहास में दो मेडल जीतने वाले खिलाड़ी कौन कौन है? सुनील कुमार, नीरज, सुशील कुमार, सुनील नहीं, सुशील कुमार, नीरज चोपड़ा, पीवी सिंधु, मन्नू भाकर। मन्नू भाकर जो बने चौथे भारतीय बनी है। अमन सहरावत भारत के सबसे युवा ओलंपिक पदक विजेता बने हैं। अमन सहरावत भारत के सबसे युवा ओलंपिक पदक विजेता बने हैं। नीरज चोपड़ा ने पेरिस ओलंपिक में पुरुषों की भाला फेंक स्पर्धा में दूसरे प्रयास में नवासी दशमलव चार पाँच मीटर का सर्वश्रेष्ठ थ्रो हासिल करते हुए रजत पदक अपने नाम किया। नवासी दशमलव चार पाँच, ये कई बार पूछा जाएगा एग्जाम में डायरेक्ट, नवासी दशमलव चार पाँच। विनेश फोगाट 50 किलोग्राम वर्ग में ऐतिहासिक फाइनल से पहले 100 ग्राम वजन अधिक होने के कारण अयोग्य घोषित कर दिया गया। इससे पहले उन्हें क्वार्टर फाइनल में विश्व चैंपियन यूई सुसाकू को हराया था, यूई सुसाकी को हराया था। भारतीय पक्ष ने मेडल के लिए court of arbitration for sports CAS में अपील की, लेकिन उसे खारिज कर दिया गया। साथ ही विनेश फोगाट ने कुश्ती से संन्यास लेने की घोषणा कर दी है। हरमनप्रीत सिंह की अगुवाई वाली हॉकी टीम ने ओलंपिक हॉकी के इतिहास में तेरहवां पदक दिलाया। कितना? तेरहवां पदक दिलाया। पुरुष हॉकी टीम द्वारा ओलंपिक इतिहास में अब तक जीते गए आठ स्वर्ण, एक रजत और चार कांस्य पदक और दो लगातार ओलंपिक में इधर कांस्य पदक जीती है भारतीय ओलंपिक टीम ने। भारतीय टीम सेमीफाइनल में जर्मनी से हार गई, लेकिन कांस्य पदक मैच में उसने स्पेन को हराया। किसे हराया था? स्पेन को हरा के कांस्य पदक जीता है। भारत की ओर से रिलायंस फाउंडेशन की संस्थापक नीता अंबानी को आईओसी का सदस्य चुना गया। साथ ही पेरिस में इंडिया हाउस का उद्घाटन किया गया है। इंडिया हाउस का उद्घाटन किया गया। स्पोर्ट्स ब्रांड प्यूमा इंडिया ने पेरिस ओलंपिक 2024 में भारतीय दल के आधिकारिक फुटवियर के लिए भारतीय ओलंपिक संघ के साथ साझेदारी की, प्यूमा इंडिया ने। अदानी ग्रुप को पेरिस ओलंपिक 2024 में भारतीय टीम के लिए मुख्य प्रायोजक घोषित किया, अदानी ग्रुप को। भारतीय टेनिस खिलाड़ी रोहन बोपन्ना और हॉकी गोलकीपर पीआर श्रीजेश ने पेरिस ओलंपिक 2024 के बाद संन्यास लेने की घोषणा की। 2024 के बाद संन्यास लेने की घोषणा की। भारतीय सेना के सेवारत अधिकारी lieutenant colonel Kabilan Sai Ashok, lieutenant colonel Kabilan Sai Ashok Paris Olympic 2024 में भारत की ओर से मुक्केबाजी में सबसे युवा ओलंपिक रेफरी बन गए। मुक्केबाजी में सबसे युवा ओलंपिक रेफरी बन गए हैं। और ज्योति याराजी ओलंपिक में 100 मीटर बाधा दौड़ में हिस्सा लेने वाली प्रथम भारतीय महिला एथलीट होगी ज्योति याराजी। भारतीय धावक अविनाश सावले 3000 मीटर की स्टीपल चेंज के फाइनल में ग्यारहवें स्थान पर रहे। कब? ग्यारहवें स्थान पे। भारत ने ओलंपिक इतिहास में अब तक कुल 41 मेडल जीते हैं, जिसमें से 10 गोल्ड है, आठ सिल्वर, दस, दस सिल्वर है और 21 कांस्य पदक है। 10 गोल्ड है, जिसमें 8 बार तो सिर्फ हॉकी से आया है, 2 गोल्ड आया है, एक अभिनव बिंद्रा के तरफ से और एक नीरज चोपड़ा के तरफ से, यानी 10 गोल्ड, 10 सिल्वर और 21 कांस्य मेडल शामिल है। अब आइए पेरिस ओलंपिक की पदक तालिका देख लेते हैं। सबसे पहला रैंक पे है अमेरिका, 40 स्वर्ण, 44 रजत, 42 कांस्य, टोटल 126 पदक के साथ अमेरिका पहले स्थान पे। दूसरे स्थान पे जो रहा चीन, तीसरे स्थान पे जापान, चौथे स्थान पे ऑस्ट्रेलिया, पांचवें स्थान पे फ्रांस, जहां आयोजन हुआ है वो पांचवें स्थान पे रहा। इस बार पाकिस्तान बासठवें स्थान पे रहा, भारत से ऊंचा रैंक है पाकिस्तान, क्योंकि उन्होंने एक स्वर्ण मात्र जीता है, फिर भी स्वर्ण के चलते वो रैंक ऊपर चला गया है। भारत का इस बार 71 पोजीशन आया, 71 पोजीशन पे रहा, जिसमें से एक रजत है, पांच कांस्य पदक है, टोटल जो है वो छह पदक है। टोटल कितना है? छह पदक है, एक रजत पांच कांस्य। स्थान क्या है? इकहत्तरवें। पहला स्थान जो है अमेरिका के, दूसरा चीन, तीसरा जापान, चौथा ऑस्ट्रेलिया। डोमिनिका और पाकिस्तान ने एक एक स्वर्ण जीता, लेकिन वर्णमाला व्यवस्था के कारण डोमिनिका को इकसठवां स्थान दिया गया, जबकि पाकिस्तान को बासठवां स्थान दिया गया। क्या है? बासठवां स्थान दिया गया। चौथे स्थान पर आने वाले एथलीट कौन कौन रहे जो अनलक्की रहे? अर्जुन बबूता 10 मीटर पुरुष एयर राइफल फाइनल में अर्जुन बबूता। मन्नू भाकर महिलाओं की 25 मीटर पिस्टल स्पर्धा में। मीराबाई चानू एक सौ निन्यानवे केजी वजन उठाकर चौथे पोजीशन पे रही, कितने? चौथे पोजीशन पे रही। मिश्रित तीरंदाजी में अंकिता भकत और धीरज बोम्मादेवरा को अमेरिका टीम ने हराया, अमेरिका टीम ने हराया। लक्ष्य सेन कांस्य पदक, कांस्य पदक मैच में मलेशिया के ली जी, ली जी जिया से हार गए। क्या है? ली जी जिया से हार गए। लक्ष्य सेन पुरुष एकल सेमीफाइनल में डेनमार्क के गत ओलंपिक चैंपियन विक्टर एक्सेल्सन से हार गए और वह पुरुष वर्ग में सेमीफाइनल में पहुंचने वाले पहले भारतीय भी थे। मिश्रित शूटिंग मिश्रित स्कीट टीम माहेश्वरी चौहान और अनंत जी सिंह नरूका चीन से हार गए, चीन से हार। यह था पेरिस ओलंपिक का वो वन लाइनर जो एग्जाम में पूछा जाने की पूरी संभावना है पूरे लगभग चार सालों तक। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। इसके बाद जल्द ही हम लेकर आएंगे आर्थिक सर्वेक्षण दो हज़ार तेईस चौबीस। धन्यवाद।